जब भी हमें लगता है जो भी हो रहा है ये गलत है चीजे सेंस नहीं बना पा रही है लाइफ में कुछ सेंस नहीं है तो आदमी भटक जाता है खुच से हार जाता है इसी थीम को लेकर आज ही हमारी मूवी आती है जिसमें गलटगी एक गैंग्स्टर के प्यार में बढ़ती ह इसके आगे क्या होता है, यह हमारी आज की मुवी, Lost Girls and Love Hotel, 2020 की एक thriller drama मुवी में हम देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से मेले मैं आप सबसे request करना चाहते हो, अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इस वीडियो को like और comment जरूर कर दीजे, इसे चानल को बहुत support मिलता है, बिने किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी main character को, जिसका नाव है Margaret, इसे एक tunnel से जाते होए देख सकते हैं, यह बहुत ही drunk है, और उसका कोई पीछा कर रहा था, उसने cigarette निकाली, तो cigarette को जलाने के लिए वो आदमी उसके पास आ गया था, उसे कहती है, मुझे होटेल लेकर चलो, यह scene यही कतम होता है, और कुछ दिन प flight attendance के school में पढ़ा दिया, उसका job जापान में है, तो वहाँ की लड़कियों को, सही तरीके से चीजे प्रनाउंस करना सिखा दिया, वो कल रात बहुत ही जादा drunk हो गई थे, और hangover होकर ही अपने job पर आई, उसके एक student है, जो से as a teacher बहुत पसंद करती है, वो student उसे गहती है कि तुमारा outfit बहुत अच्छा है, कल रात Margaret जब बहुत अच्छा है, कल रात Margaret जब बहुत अच्छा है, उसने जो कबड़े पहने थे, वो ही पहन कर यहाँ आई हुई है, इसका मदलब है, रात बहुत घर ही नहीं गई, यही टॉरेट में जाकर अपना outfit वो change कर लेती है, यह कि बॉस नहीं यह सब notice किया, उसे बुचा, यह तुम ठीक हो, Margaret कहती है कि मैं ठीक हो, और फिर वो अपना job continue करती है, Margaret एक छोटे से studio apartment में अकेली रहती है, हर रात अपने friends के साथ बार में hangout करती है, उसके एक friend का नाम है Agnes और दुसरे का Liam, कि आज रात भी बार में drunk होकर, उसके कहे रही थी, कि actual में drunk होना कैसा होगा, यानि कि इतना drunk कि आप चल फिर भी ना पाओ, इसके बाद जब वो toilet गई, तो वहाँ एक आदमी से टक रहे, उसके साथ ही वो intimate हो जाती है, बाद में उसने अपने friends को join किया, यह फिर से drunk हो है, रात में जब Margaret और उसका friend Liam अकेल यही रस्ते पर उसने हमारे और एक main character को notice किया, जिसका नाम ही यकुजा, Margaret ने कहा, उसके life में उसने देखा हुआ, यकुजा इस सबसे beautiful आदमी है, यही चीज वो बाद में movie में भी कहती है, यकुजा भी उससे notice करता है, signal खतम हुआ, और यह दोनों अपने अपने रास्ते चले गए, बहुत रात हो चुकी थी, उसके friends घर उपर चले गए, पर वो घर नहीं गई, अलग जगा पर जाकर फिर से trunk होने लग गई, इसी बार में वो किसी और आदमी सी मिलती है, इन दोनों ने एक दूसरी को देखकर smile किया, और वो फिर उसे directly hotel लेकर आया, यह दोनों intimate हो रहे थे, तो Margaret कहती है, इससे मुझे bond करो, यानि कि उसके हाथ पर पट्टिया, इस सरा की चीज़े उसे अच्छे लगती है, यह आदमी उसे hurt नहीं करना चाता था, यह नहीं कर सकता, तो वहाँ से चला जाता है, Margaret आज रात भी घर नहीं गई थी, तो वैसे ही अगले दि गई, तो उसके पास उसके boss आती है, गयती है, यह तुम्हें पता है, कि मैंने तुम्हें जॉब पर क्यों रखा था, Margaret को नहीं पता, उसे समझाती है, कि जब मैं यंग थी, तो तुम्हारी तरह हुआ करती थी, Margaret को यह बिलियों नहीं था, क्योंकि उसके boss अब particular लगती है, उसके boss कहती है, मेरा husband नहीं है, मेरे कोई बच्चे नहीं है, सब लोगों को पता है, कि मैं बहुत sad हूँ, मैंने मेरी life में कितनी भी mistake की हो, पर फिर भी इन लड़कियों को मैं कुछ सिखा सकती हो, वो Margaret को कुछ सही करने के लिए इंस्पार कर रही थी, इसके बाद Margaret एक book store म में आई, यहावर एक painter की book को देख रही थी, जहावर सब nudes painting बनाई हुई थी, अचानक से यहाँ, उसे यकुजा मिलता है, वो उससे बोचता है, क्या थुम्हें आर्टिस्ट पसंद है, वो गहती है कि हाँ, कहता है कि मुझे भी, इसके बाद directly, यह दोनों होटेल में आयो माघरेट कहती है, कि मैं नहीं समझूंगी, अगली दिन जब वो अपने job पर थी, तो उसकी बहुत सब चीज़ें तुम्हें सिली लगती है, कहती है, एक्चुल मुझे job करने में मज़ा आता है, उसे flight attendance को role play करकर बताना आता है, यानि कि छोटा सबेबी और एक terrorist कि किस तरह से behave करेंगे, यह सब उसे role play करकर दिखाना होता है, उसे अपने अलावा और कोई बनना अच्छा लगता है, उसका job जब खतम हुआ, तो नीचे ही यकुजा उसका wait कर रहा था, वो कहता है कि जाता वरी मत करो, हम सिर्फ डिनर के लिए जा रहे हैं, वो उसे regional जापने इस restaurant मे लेकर गया, जहावर उन्हें अपने shoes निकाल कर वैसे अंदर बैटना होता है, मागरेट ने अपने shoes निकाले, पर उसके socks फटे होये थे, पूरी डिनर तक उसे uncomfortable ना लगे, तो इसलिए यकुजा उसे एक अलग restaurant में लेकर आता है, वो उसे बोचता है कि तुम जापान में क् वो गयती है, मुझे अकेला रहना था, वो ऐसे तो लोगों से दूर नहीं रहना चाहती, सिर्फ अपनी country से, अपने surrounding से दूर रहना चाहती थे, ये बाते कह रहे थे, तभी पीछे से एक आदमी ड्रंक हो गया था, वो मागरेट से आकर टकरा गया, इस वज़े से वो ज़र लोग तुमें disturb करते है, इसे वज़े से उनसे तुमें दूर रहना पड़ता है, ये फिर होटेल में जाकर intimate हो जाते है, मागरेट ये खुजा से पोशती है, तुमें मुझे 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 पसन क्या है, ये खुजा कहता है, तुम बहुत ही special हो, तुम जल्दी से खुश नह इसे मागरेट सैड हो गए थी और भаन से चली गई, नेक सी में मागरेट और इसकी फ्रेंट हैंग आउट कर रहे थी, मागरेट कहती है, मुझे लगता है कि मैं पागल हो रही हूह, उसकी फ्रेंट पूछती है, ये ये योकुजा की वज़े से है, प्यार और पागलपन मे जादो कुछ डिफरेंस नहीं होता मागरेट कहती है कि उसकी शादी होने वाली है उसके फ्रेंड को इसके लिए बुरा लगा उसने कहा कि लाइफ एक राइड है इसका तुम मजा लो मागरेट को अच्छा फिल कराने के लिए वो एक बार में लेकर के मागरेट को अपनी जॉब पर लेड़कों को सिखाना यह मजा आने लग गया था जब योकुजा और वो फर्स टाइम मिले थे जो बुक को पढ़ रही थी यही बुक योकुजा उसे गिफ्ट करता है मागरेट को यह देखकर अच्छा लगा वो इसी बुक में एक होटेल का कार्ड है यहाँ पर जाकर यह उसके साथ इंटिमेट हो जाती है मागरेट को योकुजा एक गैंस्टर है यह बहुत इंट्रेस्टिंग लगता है वो गहती है क्या कभी तुमें कोई फिंगर काट कर ऐस गिफ्ट देता है यह कुजा कहता है कि अगर किसी ने गल्दी की और हम जाते हैं पूरी लाइफ में उसे गल्दी याद रहे तो ऐस अ पनिश्मेंट उसे उसकी फिंगर काटना पड़ता है इसके बारे में यह कुजा जादा बात ने करना चाता था वो मागरेट से बोश्चता है तुमारी फैमिली का आए उसके मदर और फादर इन दोनों की डेथ हो चुकी है उसका एक ब्रदर है जिसे अपने दिमाग में आवाजे सुनाएं देती है जो पास रहे अपना कहे ऐसा उसके लिए कोई भी नहीं है वो उससे पुछती है क्या तुम अपनी वाईब से प्यार करते हो यह खुजा कहता है को एक रिस्पॉंसिबिलिटी है आफ लाइफ में कभी भी अकेला नहीं रह सकते है लोग, कम्यूनिटी इन सब चीजों की जरुरत पढ़ती है इसलिए उसने शादी की है इसके बाद इस दोनों फिर से इंटिमेट हो गए भुजा उससे पुछता है तो मैं बेड में इस तरीके के गेम्स खेलना क्यों अच्छा लगता है वो गहती है यही चीज़े है जो मुझे एकसाइट करती है नेकसिन में मागरेट अपने फ्रेंज के साथ हैंग आउट कर रही थी इसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है लियम उसकी गल्फ्रेंड वहाँ पर आई इन दोनों की जोड़ी बहुत ही क्यूट थी मागरेट इने देखकर इनका मज़ाग लेने लग जाती है अगली दिन जब वो काम पर आ रही थी तो बाहरी योखुजा खड़ा था उसे कहता है कि चलो हम कहीं चलते हैं मागरेट को जॉब पर जाना था वो नहीं आ सकती थी कहती है क्या हम कल नहीं जा सकते हैं पर योखुजा जित करता है तो अपना जॉब डीच करकर वहाँ से चली जाती है उसकी कुछ टूड़न्स ने ये सब देख लिया था ये दोनों ट्रेंस से इस जगा पर जा रहे थे यहुजा ने अपने बजपन की कुछ फोटोस उसे दिखाए मागरेट को बहुत क्यूट लगती है इसके बाद एक टेंपल के उपर एक ब्यूटिफल से नजारे के सामने उसे लेकर आया यहाँ और एक दुसरे को किस करते है इसके बाद एक टेंपल था जिसे कहते हैं कि बुद्धास रूम इस डाक रूम में एक साइन बना हुआ था यहाँ आने से तुम फिर से रिबॉन होती हो तुमारे पास लाइफ से तुमारा कोई भी लेना देना नहीं है नीचे आने के बाद उसने उसे पूछा तुम्हें किस तरह से फील हो राह है मागरेट को ऐसे कुछ अलग फील नहीं हो रहा था यहाँ गयता है कि Margaret कल अपना जॉब डीच करकर वास से भाग गई थी इस बात से उसके बहुत ज़ादा गुस्सा थी उसने Margaret का जॉब एक अलग इंस्ट्रक्टर को दे दिया है वो उसे आकर फायर कर देती है Margaret कहती है कि मैं इससे अच्छा कर सकती हो बेटर बन सकती हो उसके बोस कहती है कि तुमने मुझे नहीं तुमारी स्टूडर्ण्स को डिसपॉइंट किया है वसे सही नहीं लगता उसने Margaret को कहा तुम्हें बेटर बनना है तो कही और जाकर बनो Margaret बहुत रोती है कुछ दिनों से यगुजा ने भी उसे कॉन्टैक नहीं किया एक दिन उसकी फ्रेंड उसके पास आई हुई थी वो अमेरिका वापस जा रही थी Margaret को बहुत पुरा लगा कहती है कोई भी अच्छी चीज कभी भी हमारे पास नहीं रहती सब अच्छी चीजे कभी ना कभी सब चीजे कभी ना कभी खतम होने वाली है Margaret फिर अपने फ्रेंड के साथ लास्ट टाइम बार में आई Margaret ने उसे बोच्छा कि तुमने मुझे as a friend क्यों चूज किया था उसकी friend कहती है कि दुनिया में एक hunter हो आज राद Margaret एक रैणनाव आदमी के साथ intimate हो गई अगले दिन जब वो स्टीट पर थी तो उसने योकुजा को notice किया योकुजा अपनी पूरी family के साथ था उसने यहाँ उसकी wife को भी देखा जब उसकी family चली के तो उसका वो पीछा करती है योकुजा एक building में inter हुआ था और Margaret उसे कही भी ठोण नहीं बाती है वही पर नीचे बेट कर रोने लग जाती है योकुजा ये सब चीजे अपने कैमेरे से देख रहा था उसके पास आता है वो गहता है तुम्हें मुझसे दूर रहना चाहिए मैं तुम्हारी लिए सही नहीं हूँ Margaret कहती है कि मैं तुम्हारा secret बन सकती हूँ वो सिर्फ उसके साथ रहना चाहती है ये दोनों फिर intimate हो गए Margaret ने यहाँ I love you कहा योकुजा को ये बहुत अच्छा लगता है आज योकुजा ने जो भी किया इसका उसे बहुत पच्छता होता है Margaret को यही रहना था उसे जॉब नहीं थी एक restaurant में जहाँ पर उसे strip करना पड़ेगा वहाँ जॉब ले लेती है बस नाइट वो जॉब पर आई वो उसे सही नहीं लगा वो खोदी बहुत जादा ड्रंक हो जाती है दुबा तक बाहरी रही और एक जगा पर बहुत रो रही थी हमने देखा था कि उसके friend Phil की girlfriend थी उसने उसे notice किया उसे breakfast के लिए बाहर लेकर आती है Margaret उसे कहती है कभी कभी मुझे सिर्फ अकेला रहना पसन आता है आज रात भी वो बहुत जादा ड्रंक हो गई सिटी में एक जगा पर पोस्टर लगा हुआ था कुछ लड़किया स्टीट से मिसिंग हो रही थी Margaret आज भी ड्रंक थी मुवी के फस में हमने जो सीन दिखा था जिसमें Margaret को एक stranger अप्रोच करता है वो उसे कहती है कि मुझे होटेल लेकर चलो यह stranger बहुत ही अजीब लग रहा था Margaret उसे बता दी है उसे सबम्यूसी होना पसन है वो आदमी फिर उसे बेड़ से बान देता है वो आदमी उसे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम यह सब करती हो तो special हो ऐसा कुछ भी नहीं है वो गहता है कि मुझे इस तरह के होटेल पसन है वो जब यंग था तो एक लड़की को लेकर यहां आया करता था वो दोनों मास्क पहन देते Margaret से कहता है कभी कभी लोग उनके रियल फेस के पीछे बहुत ही घटिया होते है Margaret को रियलाइज हुआ कि शायद ये रात उसकी आखरी रात है उसे फिर से बुद्धा का टेमपल दिखा उसे लगा कि वो फिर से रिबॉन हो रही है वो आदमे उसे मार ही डालने वाला था तो भी वहावर यकुजा आ गया वो Margaret को बचा लेता है वो बिलिव नहीं कर पाए कि यहाँ एक्चुल में यकुजा था वो से पूछती है या तुम मेरा पीछा कर रहे थे यकुजा अभी भी उसके लिए केर करता है तो हमेशा उस पर वो नज़र रख रहा था Margaret कहती है तुम्हें कावर्ड हो यकुजा भी यह मान लेता है क्योंकि वो Margaret से सही से पैर नहीं कर सकता Margaret को अभी अभी नियर डिद एक्सपिरियंस हुआ है तो डिसाइड करती है कि अपनी लाइफ को फिर से सही तरीके सी जिएगी वो चेंजेस लाएगी तो इसी वज़े से वो फिर से अमेरिका जाने वाली है जाते जाते यकुजा को कॉल करती है कहती है तुम सही थे बुद्धा के टेंपल में जाने के बाद मैं फिर से रिपॉन हुई हूँ अपनी फ्लाइट में Margaret ने अपनी स्टूडन को देखा जो फ्लाइट अटेंड़न बन शुकी है उसे बहुत प्राउड महसुस होता है वो जो काम करती है वो कही न कहीं मैटर करता है मुवी के फस में उसने जो डायलोग कहा था वही डायलोग वो फिर से गहती है पर एक एडिशन की साथ मुझे लगता है कि कोई भी हैपी एंडिंग नहीं होती लाइफ में चीज़े होती रहती है जो बहुत ही मैसी है कुझ भी सेंस बना नहीं पाती लोग उनकी लाइफ के अलग-अलग इवेंट्स को जोड़ते रहते एक स्टोरी बनाते है पर इस सब मैटर नहीं करता अगर हम नोटिस करें तो यह सारी चीज़े बहुत ब्यूटिफूल है जो भी लाइफ में होता है इसमें ब्यूटि ढूंड सकते है मार्गरेट अपनी लाइफ में पूरी तरीके से हार चुकी थे उसे यह गुजा से प्यार हुआ पर उसे वो भी नहीं मिला नियर डेफ एक्सप्रियंस होने के बाद उसे अपनी लाइफ चेंज करनी है जब उसने अपनी स्टूरंट को ऐस अ अटेंडन देखा तो उसे बहुत अच्छा लगा जैसे कि उसके बॉस ने कहा था कि मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टेक की है पर इन मिस्टेक से मैं कुछ सिखा सकती हो यही जीज आके चलकर मागरेट करेगी उसके लाइफ में जो भी जीज़े होती है इसमें उसने ब्यूटी ढून ली है इसे एक positive message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानलों को subscribe कर दीजे bell notification icon दाउने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमयों के साथ तो जिले thank you और आप अपने आपका खैल रखे